आपने मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ. आपके माद्यम से मैं सादन का ध्यान, सरकार की उस योजना की तरफ इसना चाहती हूँ, जिसमें रेलवे की छे उसकादन इकाईयों का कंपनी करन किया जाने बाला है। इस योजना के प्रतंचरण में राइबरेली की मौदर्न कोच पैक्टरी होगी। अध्यास महादे, जो कंपनी करन यानि कॉर्परिटाइजेशन का असली माइने नहीं जानते हैं, मैं उन्हें यह बताने की इजाज़त चाहती हूँ कि कंपनी कारन दरासल नीजी कारन की शुरुआत है। यह देश की मुल्य संपती कौर्यों के दाम चंद नीजी हातों के हवाले करने की पहला रक्रिया है। इसे हजारों हजारों लोग बेरुज़गार हो जाते हैं। असे चिंता तो इस बात की है कि सरकार ने इस प्रयोग के लिए रइबरेली की मौदन कोज फैक्टिरी को चुना है। जो कि कई कम्याद फरियोज जुनाव में से एक है जिन्हें दाक्तर मनमोहन सिंजी के निक्रित में क्योंकि ये सरकार ने देश के घरेलों उस्पादन को बहावा देने यानि मेकिन इंजिया के लिए शुरू किया था। आज इस खर्खाने में उसकी बुनियाद इक्षमता से भी कापी ज्यादा उस्पादन को रहा है। भर्तियर रेलवे का ये सबसे अधूनिक खर्खाना है। और सबसे सस्की कीमतों पर सबसे बहतर रेलवे कोश बनाने के लिए मशूर है। ये सबसे अच्छी हिकायों में से एक मानी जाती है। जिसकी स्थापना के समय से ही सरकारों ने इसमें बहुत बहुत पैसा लगाया है। अपनी करी महनत से ये उफलब्दी हासिल करने वाले दो हजार से ज्यादा मजदूरों और करमचारियों को मैं इस सादन में बढ़ाई देती हूँ। लेकिन दुख के बात ये है कि अब उन सभी का और उनके परिवारों का भविश्य भारी संकत में हैं। और किसी को भी ये समझना मुश्किल है कि क्यों ये सरकार ऐसी उद्वियोगिस पिकाय का कमपनी कारन करना साथी है। अध्याक्समा हो दे सांसद में आलग से रेल बाजिट पेश करने की इतनी पुरानी परमपरा तो पता नहीं इस सरकार ने क्यों अचरनत खातम सरकार लेकिन अब हम कमपनी कारन की इस तरह के कडमों की संसदीर चानवीन की उम्मीद भी ना रखे। ऐसे मामनों में इस सादन के समुहिक विवेक का इस्तमाल करने की अपेक्शा भी न करे। सरकार ने इस फैसले को भी एक जहरा रास बना कर रखा। हर खानों की मजदूर यूनियों तक को विश्वास में नहीं लिया ना तो श्रामिकों को विश्वास में लिया जिनके पसीने से ये उद्योग करें हुए थे। मैं सरकार को याद दिलाना चाहते हैं कि सारवजेनिक शेत्र के उद्योगों का बनिया दी पर लोग कल्यान हैं। मीजी फुन्जी पठीयों का लाग पोचाना नहीं। अभ्याक्षम होवे, पंदित जवहारला नेरू ने हमारे सारवजन शेत्र के उज्योगों को आधूनिक भारत का मंदिर कहा का आज ये देखकर दुख अफसोस होता है कि इस तरह के ज्यादातार मंदिर हत्रे में है मुनासे के बवजूद उनके करमचारियों को समय पर बेचन नहीं दिया जा रहा है और कुछ खास कुछी पत्यों को पाइदा पहुचाने के लिए उन्हें संकट में डाल दिया गया है HL, BSNL और MTNL के साथ क्या हो रहा है यह किसी से किसी से भी छिपा नहीं है अध्याक्ष महादे मैं आप तो आपके जरिये सरकार से अनुरोज करती हूँ कि वे राइबरेली की Modern Coach Factory और सरवजेनिक शेत्र की सभी समपचियों की पूरी रच्छा करें और उन्हें इस मांजिल तक पहुंचाने वाले श्रामिकों और उनके परिवारों के प्रती सम्मान और आदर का भाव रखें जैंका अच्छार सेैंने प सब्सक्राइब झालाओं कै valबत प्रत्र की राव ऑले हुँ झालाओं को झाले शुमाने वीद lizard हळा ही प्रत्र हमें झाल झाल